Hello students, welcome to study for civil services. मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha and guys 22 June 2020 का current affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि UPSC प्रीलिम्स 2020 में अगर आप अपीयर हो रहे हैं तो आप हमारे 100 डेज के क्रैश कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आपके लिए टेस्ट सीरीज का भी ऑप्शन अवेलेबल है। तो इनसे रिलेटेड कंप्लीट जानकारी के लिए और इसको ज्वाइन करने के लिए आप इन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप, टेलीग्राम या कॉल करके। अब फटाक से लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। तो जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है, तो यहां पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग news को भी कवर करते हैं। सबसे पहले पेपर 1 से रिलेटेड टॉपिक्स को हम लोग डिस्कस करेंगे, then we will move on to paper 2, फिर पेपर 3 की news को कवर करेंगे। Guys, art and culture point of view से और ancient history point of view से ये टॉपिक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पहला हम लोग को देखने को मिल रहा है पेपर 1 से। तो बात हो रही है यहाँ पर कोडू मन्नाल के बारे में। तो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि कोडू मन्नाल जो है वो क्या है। तो याद रखिएगा ये एक गांव हम लोग को तमिलनाडु के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। तमिलनाडु के अंदर ये एक गांव है और ये नॉयल नदी के काफी नजदीक है और नॉयल नदी जो है वो कावेरी नदी की एक ट्राइब्यूटरी है। तो आपके सामने एक क्वेश्चन मैं रख रहा हूं, नीचे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर लिखकर बताइएगा कि कावेरी नदी के पूरे ट्राइब्यूटरीज के नाम आपको लिखने हैं नीचे कमेंट बॉक्स पे, क्योंकि आपसे क्वेश्चन इस प्रकार से भी बन सकते हैं, पूछे जा सकते हैं कि कावेरी नदी की कौन सी कौन सी ट्राइब्यूटरीज हैं। तो उनमें से अगर एक नॉयल रिवर भी लिखी होगी तो वाली ट्राइब्यूटरी तो डेफिनेटली होगी, क्योंकि news में आई हुई है ये, ठीक है। इसके अलावा और दूसरी ट्राइब्यूटरीज के नाम आप नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताएंगे। और ये जो गांव है गाइस, ये एंशिएंट पीरियड में, प्राचीन काल में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेड सिटी हुआ करती थी, एक व्यापार शहर हुआ करता था ये, जिसको कोडू मन्नम नाम से जाना जाता था। और इस जो शहर है उसका उल्लेख संगम लिटरेचर के पतित्रुपाथु के अंदर भी हम लोग को देखने को मिलता है। और गाइज ये एक ट्रेड कम इंडस्ट्रियल सेंटर था, 5वीं सेंचुरी से लेकर फर्स्ट सेंचुरी बीसीई का हम लोग को देखने को मिला था। और ये एक काफी इंपॉर्टेंट आर्कियोलॉजिकल साइट है, यहाँ पर खुदाई होती है, अभी रिसेंटली यहाँ पर एक्सकेवेशन हुआ था। और ये जो आर्कियोलॉजिकल साइट है ये तमिलनाडु के स्टेट आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के कंट्रोल में हम लोग को देखने को मिल रही है एट प्रेजेंट। और गाइज अभी जो खुदाई हुई है उसमें काफी इंपॉर्टेंट चीजें पाई गई हैं, तो यही चीज काफी इंपॉर्टेंट है फैक्ट जो कि आप लोग को याद रखना है, जो कि प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर 10 पॉट्स और बोल्स मिले हैं, यानी कि 10 बर्तन और कटोरे मिले हैं। और यहाँ पर एक 3 चैम्बर्ड बरियल सिस्ट भी पाया गया है। ये देखो आप, 3 चैम्बर बरियल सिस्ट, ये आप इस फोटो में देखो आप। यहाँ पर पहले के समय में प्राचीन काल में यहाँ पर लोगों को गड़ाया जाता था, ह्यूमंस को गड़ाया जाता था, बरी किया जाता था। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यह पाई गई है कि इस बरियल साइट के पास ही कटोरे वगैरह पाए गए हैं, बर्तन वगैरह पाए गए हैं, दस ऐसे कटोरे बर्तन पाए गए हैं, राइट। और साथ ही साथ यहाँ पर क्रेन सर्कल भी देखने को मिला है। क्रेन सर्कल का मतलब क्या है, तो ये इमेज में आप देखिए, यहाँ पर आप देखो, देख सकते हो ये पत्थर यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं गोल आकार में, बीच में खाली स्पेस है और ये पत्थर है। और यहाँ पर हमने क्या देखा, एक बरियल साइट यहाँ पर बीच में देखने को मिली। यहाँ पर आजू बाजू देखो आप, सर्कल आप लोग को दिखाई दे रहा है, पत्थरों का एक सर्कल बनाया हुआ है। तो कहीं ना कहीं इन सब चीजों को देखते हुए, कुछ बर्तनों को देखते हुए, बरियल साइट के पास बर्तन को देखते हुए, इस प्रकार के सर्कल को देखते हुए यह अनुमान लगाया जा रहा है कि यहाँ पर बरियल रिचुअल्स हुआ करते थे। यानी कि जब लोग जब खत्म हो जाते हैं, जो लोग अपना जो है वो अपना जीवन छोड़ देते हैं, खत्म हो जाते हैं, जिनकी मृत्यु हो जाती है, तो उनके लिए कुछ रिचुअल्स होते हैं। जैसे आज के पीरियड में हम लोग काफी सारे रिचुअल्स देखते हैं, तो वैसे ही उस समय पर भी कुछ बरियल रिचुअल्स हुआ करते थे और लोग आफ्टर लाइफ पर भी बिलीव करते थे, यानी कि मृत्यु के बाद की लाइफ पर भी बिलीव करते थे, क्योंकि वहां पर कटोरा वगैरह आपने देखा कि यहाँ पर रखा हुआ है, राइट। तो वो इसीलिए कि आफ्टर लाइफ उस इंसान को ये सब चीजों की जरूरत पड़ेगी तो उनको मिल जाएगी। तो इस प्रकार के कंसेप्ट हम लोग को यहाँ पर उस समय देखने को मिले थे। तो ये कुछ चीजें जो है वो बताई जा रही है इस एक्सकेवेशन को लेकर, खुदाई को लेकर। और भी जो दूसरी चीजें पाई गई है वो एनिमल का स्कल, खोपड़ी पाई गई है जानवरों की। कहा जा रहा है कि यहाँ पर शायद कुत्ते की भी खोपड़ी हो सकती है, डॉग की भी खोपड़ी हो सकती है, या फिर वुल्फ की, वुल्फ यानी कि हम लोग भेड़िया, भेड़िया की भी खोपड़ी हम लोग को देखने को मिल सकती है। और प्रीशियस स्टोन्स यहाँ पर पाए गए हैं, बताया जा रहा है। साथ ही साथ कॉपर स्मेल्टिंग यूनिट्स, इसका मतलब जो कॉपर को पिघलाने की जो चीजें होती हैं कुछ, वो पाई गई हैं। साथ ही साथ कुछ पॉटरीज वगैरह हम लोग को देखने को मिली है, मिट्टी के बर्तन वगैरह, ठीक है। तो ये कुछ चीजें थी यहाँ पर हम लोग को देखने को मिली है। इससे रिलेटेड काफी इंपॉर्टेंट ये है, कभी आर्ट एंड कल्चर की कुछ कुछ चीजें ही हम लोग को news में देखने को मिलती है, और इस प्रकार की जब इंपॉर्टेंट चीजें आती है आर्ट एंड कल्चर जैसे टॉपिक के अंदर, तो वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इस, इस टॉपिक पे मैं इसलिए ज्यादा स्ट्रेस दे रहा हूँ क्योंकि इसके चांसेस ज्यादा हैं एग्जामिनेशन में आने के, ठीक है। तो ये हमने देखा ये वाला पहला टॉपिक। दूसरे टॉपिक की बात करें गाइस, तो अभी honourable supreme court of India ने कहा है कि वो रथ यात्रा के ऊपर स्टे लगाएंगे, जो हर साल यथ या, रथ यात्रा हम लोग को जगन्नाथपुरी में देखने को मिलती है, जगन्नाथपुरी टेम्पल में, मंदिर में, ओडिशा के अंदर जो है, तो वहां पर इस साल स्टे लगाया जा रहा है। तेईस जून को ये होने वाली थी, बट अभी ये होगी नहीं कहा जा रहा है। और यहाँ की जो एपेक्स कोर्ट है गाइस, तो उन्होंने इवन ये भी कहा है कि भगवान जगन्नाथ जो है वो हम लोग को माफ नहीं करेंगे अगर हम लोग इस साल की यत या, रथ यात्रा को कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि आप जानते हैं कोरोना वायरस का समय चल रहा है और काफी डेंजरस ये पीरियड है। तो इसीलिए honourable supreme honourable apex court ने जो है वो इस प्रकार की बात करी और साथ ही साथ वार्षिक रथ यात्रा पर रोक जो है वो लगा दी है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। अब देखिए जगन्नाथपुरी टेम्पल के बारे में मैंने आप लोग को काफी डिटेल में ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है, तो मैं चाहूंगा इस टॉपिक को आप जाकर पढ़िए, क्योंकि इससे रिलेटेड कई बार news में चीजें देखने को मिल चुकी है। तो जगन्नाथपुरी से भी रिलेटेड क्वेश्चंस आने की संभावना काफी ज्यादा है, क्योंकि कई बार हम लोग जगन्नाथपुरी टेम्पल को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं।
जो मेरे साथ नए बच्चे जुड़े हैं गाइस, तो 23 मार्च 2020 के आप लेक्चर में जाइए, आपको कुछ नहीं करना है, यूट्यूब के सर्च कॉलम में लिखना है 23 मार्च और उसके आगे लिख दीजिएगा ONLY current affair. जो सबसे पहला वीडियो होगा वो यही वाला होगा। इस वीडियो में 2 मिनट इक्यावन सेकंड पे आप जाएंगे तो आपको ये वाला टॉपिक मिल जाएगा, जहां पर पूरे डिटेल में मैंने आप लोग को जगन्नाथपुरी मंदिर के बारे में हर एक चीज जो है वो बताई हुई है। तो इसको जरूर आप देखिए, हाईली रिकमेंडेड। और पेपर वन से रिलेटेड आज सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper two. Guys एक अपडेट है आप लोगों के लिए। पहली news के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने साइन कर दिया है उइघुर राइट्स बिल को। हमने बात करी थी 1 जून को ही इसी महीने इस टॉपिक के बारे में कि यूनाइटेड स्टेट्स जो है उसने ये, उसकी हाउस जो है उसने ये पास किया था ये वाला बिल, और अब इस बिल पर फाइनल साइन जो है वो दे दिया है यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट ने। तो इसको, इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी जानते थे, मैंने आपको उस समय भी कह दिया था कि ये डेफिनेटली साइन करेंगे ही करेंगे, क्योंकि इनका जो ऑब्जेक्टिव है वो चाइना को काउंटर करने का है। तो इससे रिलेटेड पूरी चीज जिन बच्चों ने नहीं पढ़ी है उन बच्चों को मैं बता दूंगा इसकी 1 जून 2020 के इस लेक्चर पे आप चले जाइए 15 मिनट 7 सेकंड पे, तो आपको ये वाला टॉपिक जो है वो मिल जाएगा। और इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि उइघुर कम्युनिटी के बारे में कई बार जो है वो news में चीजें देखने को मिल चुकी है। और मैं अक्सर हमारे रेगुलर व्यूअर्स को भी कहता हूँ कि जो भी चीज ज्यादा बार आती है news में उसके चांसेस काफी ज्यादा होते हैं एग्जामिनेशन में आने के, ठीक है। तो ये एक अपडेट कर लीजिए आप। और दूसरी बात, जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा वो एक बार जाकर इसको पढ़ लीजिए। अब गाइस बात करेंगे आरआईसी के बारे में, रशिया इंडिया चाइना ग्रुपिंग के बारे में। इसकी 23 जून को अभी एक वर्चुअल मीटिंग होने वाली है। मीटिंग के जो टॉपिक्स होंगे वो एलएसी हम लोग को देखने को मिलेंगे, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, और जो ईस्टर्न लद्दाख में जो टेंशन जो हम लोग को देखने को मिल रही है, चल रही है, तो उसको लेकर यहाँ पर डिस्कशन होगा ये तीनों कंट्रीज के बीच में। तो हमारी तरफ से जो है वो हमारे मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल affairs जो है वो वहां पर जाएंगे, एस जयशंकर जी, मीटिंग में, यानी कि वर्चुअल मीटिंग होगी, वहां पे जाएंगे नहीं, मतलब यहीं से मीटिंग होगी। और एस जयशंकर जी जो कि एक ऑलरेडी एक ब्यूरोक्रेट रह चुके हैं, indian फॉरेन सर्विसेज में थे ये, और यही आपके लोग के लिए मोटिवेशन है कि आप भी, आपका भी काफ़ी सारे लोग जो होंगे उन वो भी चाहते होंगे indian फॉरेन सर्विसेज को ऑप्ट करना। तो देखिए indian फॉरेन सर्विसेज को ऑप्ट करने के बाद भी या फिर इवन ias के बाद भी जो है वो आप मिनिस्टर वगैरह बन सकते हैं अगर आपने अच्छा काम वगैरह किया होगा तो, राइट। तो वैसे ही इनको जो है वो डायरेक्टली मिनिस्टर जो है वो बना दिया है हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने एस जयशंकर जी को। तो इसकी भी एक बेसिक बेसिक डिटेल आपको होती रहनी चाहिए। चलो एनीवेज वो सब तो एक अलग बात है, मेन जो काम की बात है वो आरआईसी है। तो आरआईसी के बारे में देखते हैं, आरआईसी एक्चुअली क्या है। तो देखो एक ग्रुपिंग है तीन कंट्रीज की। रशिया ने इसको शुरू किया था 1998 में, और ये कहा जाता है कि इंडिया के साथ और चाइना के साथ अपने रिलेशनशिप को बेटर करने के लिए ये शुरू किया गया था। और आरआईसी की अगर हम लोग बात करें, इस तीन कंट्री की बात करें, तो ये तीन कंट्री को अगर मिला दिया जाए तो पूरे दुनिया भर का 19% लैंड मास, पूरे दुनिया भर का 19% जो एरिया है वो तीनों कंट्री कवर करती है। और साथ ही साथ तीनों कंट्री को मिला दिया जाए तो पूरे दुनिया भर के 33% से ज्यादा जीडीपी जो है वो कंट्रीब्यूट करती है ये सिर्फ तीनों कंट्री। और ये तीनों ही कंट्री न्यूक्लियर पावर कंट्री है, आप लोग जानते ही हैं इंडिया के पास भी न्यूक्लियर है, रशिया और चाइना के पास भी है। और रशिया और चाइना जो है वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबर्स हैं, और इंडिया जो है गाइस वो अगले साल यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की नॉन परमानेंट मेंबर के लिए जो है वो रेडी है और उसको जो है वो मिल जाएगा वाली पोस्ट, क्योंकि इंडिपेंडेंटली हम लोग देख रहे हैं और अभी हम लोग ने मेरे ख्याल से पिछले दो हफ्ते पहले ही इसके बारे में भी डिस्कस किया था यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के नॉन परमानेंट मेंबरशिप के बारे में इंडिया को लेकर, राइट। तो इसको इंडिया को जो है वो डेफिनेटली मिलना ही है, ये वाली बात हम लोग जानते हैं। बट इसका, इसका भी एक इलेक्शन होगा यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर, जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, उसमें भी वोटिंग की आवश्यकता होती है। तो जिन बच्चों ने नहीं देखा प्रीवियस दो हफ्तों के वीडियो में आप लोग को वाला टॉपिक भी जो है वो मिल जाएगा। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की नॉन परमानेंट मेंबर जो है वो उसका स्टेटस इंडिया को मिलेगा, ठीक है। अब देखो मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो फिर वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के ऊपर डिपेंड करता है। और इसमें एक चीज और है जो मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन करी थी कि इंडिया के अपोनेंट में कोई नहीं है, जैसे कि वोटिंग होती है दो लोगों के बीच में या दो से ज्यादा लोगों के बीच में, बट इंडिया जो है वो इंडिपेंडेंटली खड़ी है। बट देन टू कोई कंट्री जब इंडिपेंडेंटली खड़ी होती है उसके बावजूद भी उसको यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के वोट्स की आवश्यकता होती है, उसकी मेजोरिटी की आवश्यकता होती है जो है वो मेंबरशिप हासिल करने के लिए, ठीक है। बट फिर भी इंडिया को मिल जाएगी ये वाली बात हम लोग जानते हैं, क्योंकि इंडिया के सपोर्टर्स काफी सारे हैं। तो ये सिंपल सी चीज थी आरआईसी से रिलेटेड, जिसको आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब गाइस इस टॉपिक की हम लोग बात करेंगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्पेशली आपके मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफी इंपॉर्टेंट है और एक आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने का भी एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है अब आपको देखने को मिलने वाला है। तो ध्यान दीजिएगा अच्छे से। तो देखिए गाइस जनरली आम आदमी जो होता है वो आजकल आज की रेट में बैठकर बातें क्या कर रहा है कि चाइनीज प्रोडक्ट्स को बैन कर देना चाहिए, ठीक है। और जैसे कि आप जो है वो civil services की तैयारी कर रहे हैं, अब इस आर्टिकल को सुनने के बाद आप ये कभी नहीं कहोगे कि चाइनीज प्रोडक्ट को एट प्रेजेंट बैन करना चाहिए, क्योंकि देखो गाइस आम आदमी की सोच जो होती है वो काफी लिमिटेड होती है, वो फैक्ट्स एनालिसिस पर बातचीत नहीं करते हैं। बट अब आप जो है वो civil services की तैयारी कर रहे हैं, आपको ब्यूरोक्रेट बनना है आगे चल के, तो आपकी जो अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए किसी पर्सपेक्टिव, किसी चीज को लेकर, वो दूसरों से काफी अलग होनी चाहिए। तो ये अलग, ये डिफरेंस ही बनाएगा आप लोग को कॉमन मैन से ब्यूरोक्रेट, क्योंकि ब्यूरोक्रेट जो होता है गाइस उसकी अंडरस्टैंडिंग, उसकी सोच कॉमन मैन से काफी अलग होती है, काफी अच्छी होती है, राइट। तो अब ये काफी अच्छा आर्टिकल आपके सामने आने वाला है। तो देखिए इंडियंस जो है गाइस, क्या उनको चाइनीज प्रोडक्ट्स को बैन करना चाहिए चाइना को सबक सिखाने के लिए? क्या ये एक सही कदम है? तो नहीं, बिल्कुल नहीं है। अब वो क्यों नहीं है तो आगे चल के हम लोग बात करेंगे। तो देखिए गाइस ये हार्डली अगर हम लोग चाइना को अगर बैन भी कर देते हैं, चाइनीज प्रोडक्ट को बैन कर देते हैं, इंडिया में उसको एंट्री नहीं देते हैं, तो हार्डली थोड़ा बहुत नुकसान होगा चाइना को, क्योंकि चाइना के पास ऑलरेडी एक बहुत बड़ा मार्केट है, इंडिया को छोड़कर भी काफी बड़ा मार्केट है उसके पास, तो उसको उतना नुकसान नहीं होने वाला, बट इंडिया को काफी नुकसान हो सकता है। अब कैसे हो सकता है तो उसकी बात हम लोग अभी करेंगे आगे चल के। तो देखिए गाइस इतना एक तो आसान नहीं है चाइनीज प्रोडक्ट्स को बैक, बैन करना हमारी कंट्री के अंदर। जैसे कि अगर हम लोग फैक्ट्स एंड फिगर्स की बात करें तो स्मार्टफोन की बात करें तो स्मार्टफोन के मार्केट के अंदर 72% जो शेयर है स्मार्टफोन मार्केट का इंडिया के अंदर, वो चाइना के कंट्रोल में हम लोग को देखने को मिलता है। चाइना के पास है 72% चाइनीज स्मार्टफोन होते हैं और मैक्सिमम फोन्स वगैरह जो होते हैं गाइस वो चाइना के थ्रू ही हम लोग को देखने को मिलते हैं, आते हैं। जैसे कि अगर आप एप्पल के आईफोन की भी बात करो तो आपको पता होगा एप्पल का आईफोन भी जो है वो असेंबल होता है चाइना में। अभी तो फिर भी जो फॉक्सकॉन की वजह से इंडिया के अंदर जो है वो कई का, काफ़ी सारे आईफोन्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं एप्पल के, बट एप्पल की कंपनी यूएसए की है, बट उसके जो आप देखोगे एप्पल के पीछे लिखा रहता है कि, अ, made in, uh, California and assembled in China, तो ऐसे करके कुछ लिखा रहता है उसके अंदर। तो चाइना से ही उसकी असेंबलिंग होकर इंडिया में आती है। तो कहीं ना कहीं चाइना जो है वो कंट्रोल कर रहा होता है इंडिया के स्मार्टफोन के मार्केट को। और ये बाकायदा हम लोग को इस फैक्ट एंड फिगर से देखने को मिल रहा है कि 72% शेयर जो है वो चाइना के पास है हमारे स्मार्टफोन मार्केट का। टेली, टेलीकॉम इक्विपमेंट्स की बात करें तो यहाँ पर भी 25% शेयर चाइना के पास है। ऑटो कंपोनेंट्स की बात करें तो यहाँ पर भी 26% है। इंटरनेट की एप्लीकेशन की बात करें तो कहा जाता है कि 66% जो लोग हैं वो एटलीस्ट एक चाइनीज ऐप का उपयोग करते हैं अपने स्मार्टफोन के अंदर। तो सोचिए कि, अ, मोबाइल एप्लीकेशन में भी चाइना की डोमिनेंस हम लोग को देखने को मिल रही है। सोलार पावर की बात करें तो सोलार पावर सेक्टर के अंदर 90% शेयर होल्ड जो है वो चाइना का हम लोग को देखने को मिल रहा है। स्टील सेक्टर में भी 18 से 20% का चाइना, अ, का शेयर हम लोग को देखने को मिलता है। फार्मास्यूटिकल्स की अगर हम लोग बात करें तो उसमें भी 60% शेयर चाइना का है। अब आप सोचो कि इतना बड़ा मार्केट आपको चाइना का इंडिया के अंदर दिखाई दे रहा है, और अभी एक एट प्रेजेंट जो टाइम चल रहा है, आप जानते हो कि रिसेशन का टाइम चल रहा है, लॉकडाउन के चलते काफी सारे बिजनेसेस जो हैं, सेक्टर्स जो है उनको हार्म हुआ है। और इवन अभी जो, अ, लॉकडाउन रीओपन भी हुआ है उसके बावजूद भी काफी सारे बिजनेसेस जो है वो उस फुल पोटेंशियल से ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं जैसे पहले किया करते थे। तो काफी सारे बिजनेस सेक्टर को ऑलरेडी घाटा हुआ है, नुकसान हुआ है। अब इतने सारे लोग जो कि चाइनीज प्रोडक्ट्स में इन्वॉल्व होते हैं, आप देख, आपको ऑलरेडी पता है कि लोगों की स्मार्टफोन की दुकानें होती हैं, और अगर हम लोग छोटे व्यापारी वगैरह की बात करें तो छोटे व्यापारी जैसे कि, अ, कई सारे लोग चाइनीज इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर बिजनेस करते हैं, माल कर, अ, उनका हम लोग को देखने को मिलता है चाइनीज इलेक्ट्रॉनिक्स वगैरह के ऊपर, इलेक्ट्रॉनिक के प्रोडक्ट उनके पास रहते हैं काफी सारे अलग अलग वेराइटीज के, राइट। इसके अलावा जैसे वो लाइटें नहीं होती, वो, अ, दिवाली वगैरह पे जलने वाली जो लाइटें होती हैं, अ, ये सीरीज वाली जो लाइट जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये सब लाइट भी जो होती है वो चाइना वगैरह से आती हैं। तो ये जो लाइट जो लोग बेच रहे हैं, जो ये इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स जो लोग बेच रहे हैं, और ना ही सिर्फ इतना, काफी सारी चीजें जो हम लोग, हम लोगों ने ऑलरेडी इन सब सेक्टर्स में डिस्कस किया हुआ है, तो ऑलरेडी जो लोग इन सब सेक्टर में इन्वॉल्व हैं और एकदम से अगर हम लोग चाइनीज प्रोडक्ट्स को बैन कर देते हैं, बॉयकॉट कर देते हैं इंडिया के अंदर, तो आप ये भी तो सोचो कि इतने सारे लोग जो है जो इंडिया में जो कि डिपेंडेंट है, उनका खाना पानी जो है वो इनके चाइनीज प्रोडक्ट जब बिकते हैं तो उसके ऊपर चलता है। तो आप सोचिए कि ऑलरेडी इंडिया को जो है वो चाइनीज प्रोडक्ट बैन करते ही नुकसान पहुंच जाएगा। और इस पीरियड में, जिस पीरियड में हालत जो है वो काफी गंभीर है, हम लोग इस पीरियड में अपनी इकोनॉमी को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, टारगेट कर रहे हैं कि हमारी इकोनॉमी जो है वो दोबारा से खड़ी हो जाए, बिजनेस सेक्टर जो है वो दोबारा से, अ, रनिंग करना शुरू कर दे। और इस बीच अगर हम लोग बॉयकॉट कर देंगे तो काफी ज्यादा जो चाइनीज का जो शेयर हम लोग के इंडिया मार्केट में देखने को मिल रहा है, ऑलरेडी हम लोगों ने यहाँ पर देखा फैक्ट्स एंड फिगर्स को रखते हुए, तो इससे जो है वो हम लोग को मेजर घाटा होगा। तो इसीलिए अब से अगर कोई बोले कि चाइनीज प्रोडक्ट्स को बैन कर देना चाहिए तो आप उसको ये लॉजिकल रीजन दोगे, ठीक है, कि भाई नहीं होना चाहिए क्योंकि ये इसके ऊपर तो हमारी पूरी कंट्री जो है वो डिपेंडेंट है, और अगर ये एकदम से हट जाती है तो हमारी कंट्री को एक बहुत मेजर नुकसान जो है वो हो सकता है। Are you understanding the point?
तो ये वाली चीज हमने यहाँ पर देखी। अब एक और चीज हम लोग बात करेंगे, क्योंकि देखो गाइस चाइना ऑब्वियसली बात है कि चाइना के पास इतना ह्यूज मार्केट है, तो ये ह्यूज मार्केट ये बना कैसे, what is the reason behind that, इस मार्केट के बनने की चीज को अब हम लोग थोड़ा सा समझेंगे और ये आप नोट डाउन करते चलो बाकायदा पूरी चीज है, क्योंकि ये मेंस में आपको काफी हेल्प करेंगी। अब हम लोग ये चाइना के, चाइना ने जो अपने मार्केट को इतना एक्सपेंड किया, इतना बढ़ाया है, कैसे किया है उसको हम लोग समझेंगे, फिर हम लोग बात करेंगे कि हम लोग अपने मार्केट को कैसे बनाएंगे, बना सकते हैं, राइट। क्योंकि ये जो चाइना की जो चीज थी, पॉलिसी थी, वो एक दिन में तो रेडी नहीं हुई, राइट, उसको लगा है टाइम। तो इसलिए हम लोग को ये जानना जरूरी है कि चाइना के पास इतने, अ, जो सामान जो है वो इतने चीप कैसे बनते हैं, कैसे चाइना इतने सस्ते प्रोडक्ट्स जो है वो प्रोड्यूस करता है, क्योंकि हम लोग उससे सीखेंगे। फिर हमारी कंट्री के अंदर जो है वो आत्मनिर्भर भारत हम लोग ऑलरेडी देख ही रहे हैं और मेक इन इंडिया, अ, का हम लोग को मिशन देखने को मिलता ही है ऑलरेडी हमारा। तो इस आत्मनिर्भर भारत को बनाने के लिए हम लोग को चाइना से कुछ चीजें सीखनी पड़ेगी, और वो क्या-क्या चीजें हैं, तो देखो गाइस चाइना जो है वो उसके प्रोडक्ट्स इतने चीप कैसे होते हैं। फर्स्ट पॉइंट, चाइना के पास चीप लेबर है, राइट। दूसरा काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये वाला पॉइंट आप रिकॉर्ड करके रखिएगा कि चाइना के जो रॉ मटेरियल्स होते हैं वो काफी चीप होते हैं, काफी सस्ते होते हैं। अब इसके रॉ मटेरियल कैसे सस्ते होते हैं, जैसे कि मान के चलो ये बॉक्स मुझे बनाना है, ठीक है। अब इस बॉक्स बनाने के लिए मैं पहले उ-, जैसे ये इस बॉक्स की ये चारों अलग-अलग कंपोनेंट्स है, ठीक है, इनको मिलाकर ये बॉक्स बनता है, ठीक है। तो ये अलग-अलग कंपोनेंट्स हो गए, ये क्या हो गए, रॉ मटेरियल्स हो गए, अलग-अलग चार लकीर है, ठीक है। अब ये एक साथ आएंगी तब जाकर जो है ये बॉक्स तैयार होगा, बनेगा, और इसकी तरह जो है वो हम लोग को देखने को मिलेगा। तो आप मान के चलो ये चारों लकीरें जो है, ये बॉक्स तो नहीं कुछ और ही बन गया, बट आप I know कि आप अंडरस्टैंडिंग समझ गए हो कि ये नीचे वाला पार्ट जो है वो अलग है, ये वाला पार्ट जो है वो अलग है, ऊपर वाला पार्ट जो है वो अलग है, और ये वाला पार्ट अलग है। तो हम लोग इसको एक एक करके रॉ मटेरियल मान लेते हैं, ठीक है। ये एक एक करके ये पूरे अलग-अलग रॉ मटेरियल्स हैं। तो चाइना क्या करता है गाइस, चाइना के पास रॉ मटेरियल सस्ते हैं। अब क्या वजह है रॉ मटेरियल सस्ते होने की, कि चाइना की जो कंपनी होती है वो सिर्फ जो है वो एक सामान नहीं खरीदती है, वो बल्क में जो है वो रॉ मटेरियल्स एक साथ परचेस कर लेते हैं। और आप जानते हैं कि कभी भी किसी चीज को बल्क में परचेस करो तो उसमें हैवी डिस्काउंट मिल जाता है, क्योंकि आप जानते हैं गाइस कि अगर आप अपने घर के पास अगर किसी भी ग्रोसरी स्टोर में जाएंगे और उससे अगर आप एक बिस्किट का पैकेट मांगेंगे तो वो एमआरपी पे आपको बिस्किट का पैकेट देगा। बट वहीं अगर आप जाएंगे किसी, अ, सुपर मार्केट वगैरह में, तो वहां से अगर आप बिस्किट खरीदेंगे तो आप देखेंगे कि उसकी, उसकी एमआरपी से वो आपको सस्ते में बिस्किट देता है। जैसे कि नौ रुपए में, दस रुपए का बिस्किट नौ में मिल जाएगा, आठ में मिल जाएगा। ऐसा क्यों? क्योंकि वो जो सुपर मार्केट वाला होता है वो अपने पास एक बहुत भारी मात्रा में स्टॉक रखता है, बहुत भारी मात्रा में, जिससे कि उसके प्रॉफिट मार्जिन को वो कम करके अपने जो एमआरपी में डिस्काउंट देता है, जिससे कि वो और ज्यादा लोगों को अट्रैक्ट करे और फुट काउंट जो है वो अट्रैक्ट करे। तो इन लोग क्या करते हैं, इन लोग बल्क में रॉ मटेरियल परचेज कर लेते हैं। बल्क में रॉ मटेरियल परचेज करेंगे तो ऑब्वियस ही बात है कि जो फाइनल, जो फिनिश्ड गुड जो बनेगा, तैयार होगा, उसके भी अमाउंट जो है वो कम हो जाएगा, क्योंकि अगर रॉ मटेरियल सस्ता होगा तो फाइनल गुड की कॉस्ट भी सस्ती होगी। ये जनरल चीज तो आप जानते ही है, नॉर्मल सी बात है ये।
तो इस चीज पर जो है वो चाइना खेलता है कि बल्क परचेजिंग करता है वो बल्क प्रोडक्शन करने के लिए, और इसी को लेकर उसके जो रॉ मटेरियल जो होता है वो सस्ता हो जाता है, और रॉ मटेरियल सस्ता होने के कारण फाइनल गुड भी सस्ते हो जाते हैं। तो ये वाली पॉलिसी जो है वो इंडिया में अपनानी पड़ेगी। हमारे जो micro small and medium enterprises हैं, तो हम लोग ये कर सकते हैं कि जितने भी micro small and medium enterprises हैं हमारे, तो उनको जो है वो एक हम लोग मतलब उनकी एक कॉलोनी बना सकते हैं, राइट। उनको एक इकोसिस्टम तैयार करवा के दे सकते हैं कि भाई आप जो है वो आप इतने सारे एक सेक्टर के इतने सारे लोग हो, तो आप एक काम करो, हम लोग आपको जो है वो सस्ते रेट में रॉ मटेरियल प्रोवाइड कराएंगे। क्यों? क्योंकि अब देखो इस इतने सारे लोगों को अगर होल होलसेलर वाला एक साथ जब अपना प्रोडक्ट देगा, जैसे कि मान के चलो एक दुकानदार जो है वो दस प्रोडक्ट परचेस करता है और वहीं उस होलसेलर के पास एक ही बार में सौ दुकानदार वाले एक साथ जो है वो उससे डील करने आ जाए, तो ऑब्वियस सी बात है कि रॉ मटेरियल की कॉस्ट जो है वो घटी जाएगी। तो इस प्रकार की पॉलिसी, इस प्रकार की स्ट्रेटेजी इंडिया में डेवलप करवानी पड़ेगी, तब जाकर हम लोग जो है वो अपने प्रोडक्ट्स को चीप कर पाएंगे और चाइना के साथ जो है वो कम्पीट कर पाएंगे। क्योंकि हमारा जो डोमेस्टिक मार्केट है वो उसको नुकसान क्यों पहुंच रहा है? क्योंकि चाइना के प्रोडक्ट चीप है, सस्ते हैं, और वहीं अगर हम लोग चाइना की इसी पॉलिसी को यहाँ पर इंडिया में अडॉप्ट करना शुरू करते हैं तो हमारे भी प्रोडक्ट सस्ते हो जाएंगे। Are you understanding the point? तो ये वाली चीज हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती है। और साथ ही साथ चाइना के पास एक बहुत ही अच्छा एफिशिएंट इकोसिस्टम है, उसके यहाँ प्रोडक्शन प्रोसेस के ऊपर वो ज्यादा काम करता है। उसका जितना भी पूरा इकोसिस्टम है, उनका मेन मेन टारगेट जो होता है, जितने भी मैन्युफैक्चरर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, गवर्नमेंट एजेंसीज हैं, तो ये सभी लोग मिलकर जो है वो प्रोडक्शन को प्रमोट करते हैं, प्रोडक्शन की डिमांड जो है वो डेवलप करते हैं चाइना के अंदर। और इससे और भी इंपॉर्टेंट चीज चाइना के अंदर जो देखने को मिलती है कि चाइना के अंदर बिजनेस लोन आसानी से अवेलेबल हो जाता है। हालांकि हम लोग इस पर भी काफी ज्यादा काम कर रहे हैं एट प्रेजेंट, बट चाइना ने बहुत पहले काम किया है, तब जाकर चाइना आज की रेट पे इतना ह्यूज मार्केट पे कैप्चर कर पा रहा है। बट अगर अभी से हम लोग जो है वो काम करना शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं अच्छे डायरेक्शन में चीज़ों को, ऑलरेडी हम लोग कर रहे हैं, जैसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भी हम लोग जो है वो काफ़ी इंप्रूवमेंट कर रहे हैं। हम लोग के यहाँ भी ईजिली जो है वो आज की रेट में बिजनेस जो है वो ओपन हो जाते हैं, राइट। लोन्स वगैरह भी जो है वो हम लोग प्रोवाइड करा रहे हैं ईजिली बेसिस पर। बट इस प्रोसेस को हम लोग को और भी बेहतर तरीके से, एफिशिएंट तरीके से करना जरूरी है, क्योंकि अल्टीमेटली चीज़ कहाँ पर आके अटकती है, आप पॉलिसी तो बना देती है सरकार, बट वो प्रॉपर तरीके से इंप्लीमेंट नहीं होती। तो हम लोग को अगेन इंप्लीमेंटेशन पे बहुत ज्यादा ध्यान देना है। तो ये अक्सर मैं आपको कहता हूँ इंप्लीमेंटेशन वाली चीज जो कि आप रिकॉर्ड करके रखो ही, आप अपने मेंस के आंसर में डेफिनेटली एक वो होता है ना कि सजेशन के तौर पर, सजेशन वाला जो पार्ट होता है, तो वहां पर आप इंप्लीमेंटेशन जरूर मेंशन कीजिएगा, ठीक है। तो ये एक चीज हो गई। बट देखो गाइस, चाइना और अगर हम लोग इंडिया को अगर कंपेयर करें एट प्रेजेंट सिनेरियो के लिए, तो इंडिया जो होता है गाइस वो सभी लेबर लॉज वगैरह को, हर एक कानून जो होता है उसको फुलफिल करने की कोशिश करता है। इंटरनेशनल लेवल वाले भी कानून को अचीव करने पर टारगेट करता है वो। जैसे कि एनवायरमेंट कंसर्न को लेकर भी इंडिया का टारगेट्स हम लोग को देखने को मिलता है। हम लोग वेरियस पॉलिसीज वगैरह बनाते हैं कि हमारे यहाँ की जो फैक्ट्रीज है, जो इंडस्ट्रीज वगैरह जो है वो वो पॉल्यूटेंट्स जो है वो ज़्यादा रिलीज ना करें, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का एमिशन ना करें, तो उसको लेकर हम वेरियस पॉलिसीज वगैरह बनाते रहते हैं। बट ये सब चीज़ें चाइना नहीं करता। चाइना जो है वो इन सब चीज़ों को इग्नोर करता है और इसके चलते चाइना जो है गाइस वो कई बार क्रिटिसाइज भी किया जा चुका है, उसकी कई सारी कंपनीज, कई सारी फैक्ट्रीज क्रिटिसाइज की जा चुकी हैं ऑलरेडी। तो ये एक मेजर डिफरेंस है, तो आपको ये वाला डिफरेंस भी जो है वो थोड़ा सा पता होना चाहिए, राइट। तो चाइना जो है वो हर तरीके से कॉस्ट कटिंग करने की कोशिश करता है, वहाँ यहाँ तक कि वो अपने वर्कर्स की हेल्थ और सेफ्टी पर भी ध्यान नहीं देता है। उसको कोई मतलब नहीं है वर्कर्स की हेल्थ एंड सेफ्टी से, उसको तो सिर्फ ये चाहिए कि प्रोडक्ट चीप निकलना चाहिए, जो कि हम लोग जो है वो नहीं करते, राइट। हम लोग जो है वो वर्कर्स की सेफ्टी पर ज़्यादा टारगेट करते हैं, इस प्रकार का इग्नोरेंस हमारी कंट्री के अंदर नहीं है। तो ये हमारी कंट्री की एक अच्छा ही एक अच्छी बात है, राइट। तो ये वाली चीज़ भी आप लोग को पता होनी चाहिए। देखो हर एक चीज़ जो है आप अपने आंसर में ये भी मेंशन करेंगे, हर एक चीज़ जो होती है वो मटेरियलिस्टिक वैल्यू की नहीं होती है, हर एक चीज़ जो होती है वो इकोनॉमी से तोली नहीं जाती, पैसों से तोली नहीं जाती, कुछ कुछ चीज़ें क्वालिटी वाली भी होती है। अब देखो माना कि भूटान इतनी छोटी सी कंट्री, बट फिर भी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भूटान को माना जाता है, भूटान जैसी कंट्री को एटलीस्ट वहां पे लोग हैप्पी हैं, राइट। तो ये ऐसा भी आपका डायमेंशन जो है वो आपके आंसर में आना चाहिए। भले ही आप बात कर रहे हो इकोनॉमी की, बट अगर आप एक दो लाइन इससे रिलेटेड भी लिखोगे तो आपका जो एग्जामिनर है, जो कॉपी चेक कर रहा है, तो उसको मजा आ जाएगा देखकर कि आप, उसको लगेगा कि हाँ यार आपकी अंडरस्टैंडिंग सिर्फ एक चीज पर सीमित नहीं, इकोनॉमी इकोनॉमी नहीं करते हो आप, पैसा पैसा कमाई कमाई नहीं करते हो, बनी हुई ऐसी हरकत नहीं करते हो, आपके पास डायमेंशन है अलग तरीके से चीजों को देखने का। Are you understanding? तो ये वाली चीज, आप ब्यूरोक्रेट बनने वाले हो ना कि कोई वो कैपिटलिस्ट, कोई इंडस्ट्रियलिस्ट थोड़ा बनना है आपको। तो आपके आंसर में भी आपको ये चीज शो करनी है। और वैसे भी सरकारी ऑफिस में आप जाओगे तो ऑब्वियसली बात है कि सरकारी का काम क्या होता है, वेलफेयर, लोगों को वेलफेयर प्रोवाइड कराना, तो थोड़ा सा आपकी वेलफेयर वाली चीज भी आपके आंसर में रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। अंडरस्टैंडिंग द पॉइंट? और देखिए चाइना के अंदर जो है, जैसे की बात करें तो ये एक्सपोर्ट, जैसे कि मान के चलो कि एक कंपनी है चाइना के अंदर, अब चाइना बोलती है अगर आप ये प्रोडक्ट अपनी कंपनी में बना रहे हो तो अगर आप ये लोगों को बेच रहे हो चाइना के अंदर तो उस पर आपको जो है वो टैक्सेस देने पड़ेंगे, बट अगर वही प्रोडक्ट आप अगर एक्सपोर्ट कर देते हो तो आपको टैक्स फ्री कर दिया जाएगा, यानी कि उस प्रोडक्ट के ऊपर आपको कोई टैक्स नहीं लगाया जाएगा। तो चाइना की इस पॉलिसी ने क्या कर दिया, मैन्युफैक्चरर को मोटिवेट करती रहती है चाइना की वाली पॉलिसी की, ये ज्यादा से ज्यादा एक्सपोर्ट करे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है कि जब एक कंपनी को टैक्स नहीं देना होगा तो वो उसका पूरी फुल प्रॉफिट होगा, राइट। जैसे कि चाइना जो है वो एट प्रेजेंट मेरे ख्याल से तेरह परसेंट वैट जो है वो चार्ज करती है। अब एक कंपनी अगर ऑब्वियसली बात है अगर प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर देगी तो वो तेरह परसेंट तो उसके प्रॉफिट हो गया, उसकी जेब में चला गया डायरेक्टली। तो इस प्रकार से भी मोटिवेशन चाइना की कंपनीज को मिलता रहता है कि वो एक्सपोर्ट डायरेक्शन की तरफ आगे बढ़े। तो इसी प्रकार का शायद थोड़ा हम लोग को भी काम करना चाहिए, इस प्रकार का मोटिवेशन जो है वो देना चाहिए लोगों के लिए, एक्सपोर्ट सेक्टर को इंक्रीज करवाने के लिए कि वेरियस हम लोग पॉलिसीज वगैरह बनाएं कि जो भी एक्सपोर्टर वगैरह जो होगा, जो भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो होंगी जो एक्सपोर्ट करेंगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट पर्पज के लिए अगर हम लोग टारगेट करें चीज़ों को, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर एक कंट्री जितना एक्सपोर्ट करती है उसकी इकोनॉमी बनती है। हमने बात भी करी थी इसके बारे में कई बार, E equals to E, economy equals to export, और और इकोनॉमी इक्वल्स टू एम्पायर। देखो एक कंट्री के अंदर एक्सपोर्ट हो रहा है, ठीक है, तो उस कंट्री की इकोनॉमी भी हाई होती है। अगर ज्यादा कंट्री एक्सपोर्ट करेगी तो ज्यादा उसकी इकोनॉमी, ज्यादा उसकी इनकम डेवलप होगी, ठीक है। और अगर उसकी इनकम आगे बढ़ेगी तो वो कंट्री भी जो है वो ऊंचाई छूगी, उस कंट्री के अंदर भी डेवलपमेंट हम लोग को देखने को मिलेगा, उस कंट्री का भी जीडीपी वगैरह जो है उसमें भी इंक्रीमेंट हम लोग को देखने को मिलेगा और ग्रोथ ही ग्रोथ उस कंट्री के अंदर होगी। तो अल्टीमेट गेम जो होता है वो एक्सपोर्ट का होता है। तो हम लोग को थोड़ा सा एक्सपोर्ट की तरफ ध्यान देना है। और आत्मनिर्भर भारत इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज जो हम लोगों ने पढ़ा है, अगर आप लोगों में से जो मेरे नए व्यूअर्स जिन्होंने नहीं पढ़ा है तो जाकर जरूर पढ़िए। मैंने एक सेपरेट वीडियो उसके ऊपर जो है वो ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप चैनल पे जाकर ONLY current affair नाम का आपका चैनल है, वहां पर आप जाकर देख सकते हैं। और यदि आपको ना मिले वाला टॉपिक तो मुझसे आप लिंक मांग लीजिएगा, मैं आपको लिंक दे दूंगा। और यदि आप ये फेसबुक पे देख रहे हैं ये वाला वीडियो तो आप फेसबुक पे भी मुझसे जो है वो लिंक मांग सकते हैं, मैं आपको लिंक जो है वो प्रोवाइड करा दूंगा। चलो एनीवेज, ये वाला था पूरा, आपने पूरा चाइना का गेम जो है वो समझ लिया कि चाइना की पॉलिसीज किस प्रकार की हम लोग को देखने को मिलती है। और इंडिया के अंदर ये डिफिकल्ट इसलिए है चाइनीज प्रोडक्ट को बैन करना क्योंकि इंडिया ऑलरेडी ट्रेड डेफिसिट में। ट्रेड डेफिसिट का मतलब क्या होता है गाइस कि हम लोग चाइना को जितना माल एक्सपोर्ट नहीं करते उससे कई गुना माल जो है वो हम लोग इंपोर्ट कराते हैं चाइना से। तो ये वाली बात तो जनरली आपको पता ही है। अब आप क्या कर सकते हो गाइस, ये वाली चीज जरूर याद रख लेना कि हमारे यहाँ इंडिया और चाइना के बीच में जो ट्रेड डेफिसिट है वो 53.6 बिलियन यूएस डॉलर है, राइट। या फिर आप अप्रॉक्स 53 भी अगर आप लिख दोगे तो भी चलेगा, बट ये आप, मैं चाह रहा हूं कि आप ये फिगर जो है वो थोड़ा सा अपने मेंस पर्सपेक्टिव्स के लिए कहीं पे लिख लो और एग्जाम से पहले ये याद कर लेना, क्योंकि क्या होता है इंटरनेशनल रिलेशंस का कोई क्वेश्चन आता है और ऑब्वियस ही बात है कि चाइना और इंडिया का तो आना ही वाला है, तो इसका अगर क्वेश्चन आएगा तो आप ये वाला फिगर भी मेंशन करेंगे। तो उससे क्या होता है कि जितना आपका क्वेश्चन फैक्ट और आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो अगर दिखलाएगा आपका आंसर, तो और भी अच्छा इंपैक्ट जो है वो आपके आंसर में पड़ेगा। अब आगे की बात करें फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की, तो चाइनीज कंपनी ने हमारी कंट्री के अंदर बहुत इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। 2015 से लेकर 2019 के बीच में हमारी कंट्री के अंदर 1.8 बिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट जो है वो चाइनीज कंपनी का देखने को मिला है और, और चाइनीज की तरफ से चाइना का देखने को मिला है। और चाइनीज टेक इन्वेस्टर जो हैं, जो चाइना के जो लोग हैं जो टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करते हैं इंडिया के अंदर, तो उन्होंने 4 बिलियन यूएस डॉलर का हमारे इंडिया के स्टार्टअप्स में भी इन्वेस्ट किया हुआ है। तो चाइना की तरफ से हम लोग को काफी ज्यादा एफडीआई वगैरह भी आती है, और अगर हम लोग ये सब चीजें चाइना को टोटली बैन कर देंगे तो ये एफडीआई आना जो है वो बंद हो जाएगी, तो हमारी कंट्री में ऑलरेडी जो है वो इस प्रकार का नुकसान होगा, इन्वेस्टमेंट जो है वो गिरेगा हमारी कंट्री के अंदर, क्योंकि चाइना से ही ह्यूज अमाउंट का इन्वेस्टमेंट आ रहा है, आप देख ही रहे हो, फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें गाइस, तो इंडिया के अंदर 30 यूनिकॉर्न हम लोग को देखने को मिलती है। टॉप 30 जो यूनिकॉर्न है हमारी कंट्री के अंदर। यूनिकॉर्न क्या होता है? ऐसी, ऐसा स्टार्टअप जिसकी वैल्यू एक बिलियन यूएस डॉलर से ऊपर की होती है, तो दैट इज कॉल्ड यूनिकॉर्न। तो ये भी आपके लिए एक शब्द है, हिंदी मीडियम के जो एस्पिरेंट्स हैं वो भी इसको याद रखिए यूनिकॉर्न को, कि यूनिकॉर्न क्या होता है। ऐसा कोई स्टार्टअप जिसकी वर्थ वैल्यू एक बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा होती है उसको कहते हैं यूनिकॉर्न। तो हमारी कंट्री के अंदर 30 या फिर आई थिंक 31 यूनिकॉर्न्स हैं इन टोटल, तो उनमें से 18 यूनिकॉर्न्स को फंडिंग जो है वो प्रोवाइड कराती है चाइना। तो आप ये वाली चीज भी अगर आप मेंशन कर देंगे यूनिकॉर्न यूनिकॉर्न इस प्रकार के शब्द थोड़े, तो भी लगेगा कि हाँ यार आप जो है वो अच्छे से पढ़ पढ़कर आंसर जो है वो लिख रहे हैं, आपको अंडरस्टैंडिंग है आंसर की। तो ये कुछ टर्म्स हैं, ये सब आपको याद करना है, कहीं पे लिख लो आप, ठीक है।
इसके अलावा गाइस हम लोग बात करें डिजिटल, indian डिजिटल मार्केट में भी चाइना का डोमिनेंस है, ये हमने पिछले प्रीवियस स्लाइड में देखा ही फैक्ट्स एंड फिगर्स के अंदर। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसके कारण हम लोग जो है वो टोटली चाइना को बैन नहीं कर सकते, चाइना के प्रोडक्ट्स को बैन नहीं कर सकते, राइट। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग बैन कर देंगे तो मैंने आपको बताया कि स्मॉल बिजनेस जो है, जो कि ऑलरेडी अभी स्ट्रगल कर ही रहे हैं इस पीरियड में कोरोना वायरस के, और बैन कर देंगे तो उनकी तो हालत बहुत ही बुरी तरह से खराब हो जाएगी, जो स्टार्टिंग में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था। तो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, तो गाइज अब हम लोग ये कर सकते हैं कि हम लोग जो है वो हमारी कंट्री के अंदर micro small and medium enterprises को काफी तेजी से प्रमोट करें। और सिंपल सी बात है कि अगर हम लोगों ने प्रॉपर तरीके से इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज को इंप्लीमेंट कर दिया तो भी जो है वो गाइज हम लोग ये सब चीजों को सॉर्ट आउट कर लेंगे, क्योंकि इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज जो है वो आत्मनिर्भर भारत है। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया भी था जब हम लोग ने इस टॉपिक को स्टार्ट किया था, आत्मनिर्भर भारत, ये देखो आप, तो ये आत्मनिर्भर भारत जो है इस पर हम लोग को मेनली टारगेट करना है, क्योंकि इसी में ही पूरी चीजें जो है वो मेंशन्ड है, पूरे सोल्यूशन इसके अंदर मेंशन्ड है कि हम लोग कैसे अपनी, अ, इकोनॉमिक की जो है वो ग्रोथ करवा सकते हैं। तो एमएसएमई पर हम लोग को टारगेट करना है, फोकस करना है, ज्यादा से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग जो है वो हम लोग को करनी है, राइट। बैंक्स वगैरह जो है वो ज्यादा से ज्यादा लोन जो है वो ऑफर करें, अ, बेसिकली एमएसएमई को, तो इस पर भी हम लोग को टारगेट करना है। और हम लोग क्या कर सकते हैं गाइस कि पहले के समय पे क्या हुआ करता था, जब चाइना के जब प्रोडक्ट्स हमारी कंट्री के अंदर उतने एंटर नहीं होते थे, तो उससे पहले हमारी कंट्री के अंदर भी जो है वो मैन्युफैक्चरिंग होती थी कई सारे ऐसे प्रोडक्ट्स की जो कि चाइना हम लोग को भेजता है। तो जो प्रोडक्ट्स हम लोग केपेबल हैं इंडिया के अंदर एट प्रेजेंट मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं जिन प्रोडक्ट्स की, तो एटलीस्ट हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐसे प्रोडक्ट्स को तो बैन कर सकते हैं जो कि हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं चाइना के प्रोडक्ट्स के ही इक्विवेलेंट कॉस्ट में। क्योंकि देखो गाइस, कंज्यूमर को आप किसी चीज से रोक नहीं सकते। अगर कंज्यूमर के पास ऑप्शन है सस्ते प्रोडक्ट को परचेस करने का तो वो सस्ते प्रोडक्ट को परचेस करेगा, उसको आप नहीं रोक सकते बिल्कुल। जैसे कि मान के चलो ना, आपके पास एक प्रोडक्ट है ए, ए प्रोडक्ट आपके पास है एक और बी प्रोडक्ट है। अब बी, बी प्रोडक्ट जो है वो चाइना का है, ए प्रोडक्ट जो है वो इंडिया का है, बट ए प्रोडक्ट जो है और बी प्रोडक्ट दोनों सेम है, राइट। इनकी क्वालिटी भी बिल्कुल सेम है और इनकी मान के चलो बिल्कुल ही सेम है, ये दोनों प्रोडक्ट सेम है, सिर्फ इनकी ये, ये जो आया है बी वाला ये चाइना से आया है, ए हमारे इंडिया का है। अब चाइना वाला सस्ता है, इंडिया वाला महंगा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि लोग इसी को तो परचेस करेंगे ना, आप लोगों को थोड़ा रोक सकते हो। बट उसके लिए आप क्या कर सकते हो, जो जितने भी ऑल्टरनेटिव प्रोडक्ट्स हैं तो उस पे indian कंज्यूमर्स का ध्यान जो है वो आप लगा सकते हो, जैसे कि कोई एडवर्टीजमेंट वगैरह के थ्रू, प्रमोशन वगैरह के थ्रू कि चाइना का ये प्रोडक्ट है ये भी इंडिया में इतने का मिलता है और हमारे इंडिया का प्रोडक्ट है ये भी इतने का मिलता है। जैसे कि पतंजलि, आप देखो पतंजलि के इतने बेहतरीन बेहतरीन प्रोडक्ट हैं और जो कि पूरी दुनिया जो है उसको पतंजलि प्रोडक्ट्स एक्सपोर्ट करती है और वो काफ़ी सस्ते में। मैं भी इवन काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स पतंजलि के यूज़ करता हूँ। तो जो है वो इस प्रकार की चीज़ें जो है वो हम लोग यूज़ करना शुरू कर सकते हैं। तो ऐसे ऑल्टरनेटिव चीज़ों का ऑप्शन जो है वो हमारे कंज्यूमर्स को देना बहुत ज़रूरी है। तो ये भी आप अपने मेंस में लिखेंगे कि ये सजेशन के तौर पर ये सब चीज़ें, ठीक है। तो ये ब्रांड्स वगैरह जो होते हैं उस पर हम लोग को रिप्लेस करना है जो ऑलरेडी हम लोग जो है वो बना रहे हैं। अब इसके लिए हम लोग को और भी प्रोडक्ट को चीप कैसे करना है, तो उसकी, उसके आइडिया मैंने आपको दे दिया, स्ट्रैटेजी दे दी कि कैसे हम लोग एक प्रोडक्ट को चीप करवा सकते हैं, उसके रॉ मटेरियल को सस्ता करवा के एक ऐसी कॉलोनी बनवा दें या फिर एक ऐसा इकोसिस्टम हम लोग बना दें कि एक साथ सौ या हज़ार एमएसएमई के जो लोग हैं जो कि एक ही सेक्टर पे काम करते हैं, एक ही चीज़ पे काम करते हैं, तो उनको एक ही जो है वो होलसेलर से पूरी चीज़ें जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करा दी जाए। या फिर थोड़ी बहुत चीज़ें जो है वो पीएसयू के अंदर हम लोग को देखने को मिले, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स वगैरह जो है वो भी इस पर काम करें, थोड़ी गवर्नमेंट एजेंसीज वगैरह सामने आए, क्योंकि चाइना के अंदर गवर्नमेंट एजेंसी का एक बहुत बड़ा रोल होता है ये सब चीज़ें करवाने में, रॉ मटेरियल को चीप करवाने में, राइट, क्योंकि वो बल्क में फिर डीलिंग होती है उसकी, जिससे कि किसी का नुकसान भी नहीं होना चाहिए और फायदा जो है वो सबका होना चाहिए, और अल्टीमेट फायदा जो है वो हमारी कंट्री में मैन्युफैक्चरिंग को लेकर जो है वो उसका होना चाहिए था। सो गाइज ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक चाइना को लेकर। I hope कि आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग इससे रिलेटेड डेवलप हो गई होगी। अब एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक को अगेन हम लोग डिस्कस करेंगे, ये है civil services board. Civil services examination की आप तैयारी कर रहे हो तो हो सकता है सिविल सर्विसेज बोर्ड आपसे पूछ लिया जाए, तो इसको भी आपको डिटेल में पता होना चाहिए कि ये एग्जैक्टली है क्या। तो देखो गाइज, ये एक ऐसी बॉडी है जो कि डिसाइड करती है सिविल सर्वेंट्स के ट्रांसफर और उनकी पोस्टिंग को। जब आप IAS ऑफिसर बन जाओगे, जिस भी स्टेट कार्डर आपको मिलेगा, तो उस स्टेट में जाओगे आप, तो अगर उस स्टेट में सिविल सर्विसेज बोर्ड होगा तो फिर वो बोर्ड डिसाइड करेगा कि आपका ट्रांसफर जो है वो कब होना चाहिए, किस जगह पर होना चाहिए और कितने पीरियड में होना चाहिए, और आपकी पोस्टिंग जो है वो कहाँ पर होनी चाहिए। यानी कि आपके ट्रांसफर और आपकी पोस्टिंग से रिलेटेड पूरा डिसीजन जो है ये बोर्ड लेगा। ठीक है, तो ये बोर्ड का काम क्या है, एक नॉर्मल तरीके से आपने समझ लिया कि सिविल सर्वेंट्स के ट्रांसफर और पोस्टिंग को डिसाइड करने का काम इस बोर्ड का होता है। अब हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनालिसिस करेंगे इसको लेकर कि ये बोर्ड क्यों बनाया गया। तो देखो गाइस, ये बोर्ड जो है स्पेशली इसलिए बनाया गया क्योंकि ब्यूरोक्रेसी जो है उसको पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से प्रिवेंट करना था। अब देखो गाइस, आप लोग जानते हो कि हमारी कंट्री के अंदर लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी, ये तीन पिलर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। और आप ये भी जानते हो कि जो एग्जीक्यूटिव जो है गाइस, ये किसके अंडर काम करती है, लेजिस्लेचर के अंदर, लेजिस्लेटिव्स के अंदर काम करती है एग्जीक्यूटिव, राइट। इसमें हम लोग को देखने को मिलता है कि जो पॉलिटिकल लीडर्स जो होते हैं वो कंट्रोल करते हैं परमानेंट एग्जीक्यूटिव्स को। परमानेंट एग्जीक्यूटिव्स कौन हुए, IAS ऑफिसर, सिविल सर्वेंट्स, तो इनको कंट्रोल करते हैं। क्योंकि आप जानते हो, आपने सुना भी होगा कई बार कि अगर एक IAS ऑफिसर मंत्री के अकॉर्डिंग काम ना करे, उस पॉलिटिकल लीडर के अकॉर्डिंग काम ना करे, तो वो पॉलिटिकल लीडर उस IAS ऑफिसर का ट्रांसफर करा देता है, है ना, सुना होगा आपने ये जनरली। तो कहीं ना कहीं हम लोग क्या देख रहे हैं, ये सब जो पॉलिटिकल लीडर्स जो होते हैं वो चला रहे, चलाते हैं, वो डायरेक्शंस देते हैं, ऑर्डर देते हैं सिविल सर्वेंट को। और कई बार तो सिविल सर्वेंट्स जो है कई वो परेशान तक हो जाते हैं और, और उनको मेंटली हरास भी किया जाता है कई बार इस प्रकार की हरकतों से, राइट। तो ऐसी चीजें जनरल होती रहती है। तो ब्यूरोक्रेसी जो है गाइस, और आप लोग जानते हैं गाइस कि ब्यूरोक्रेसी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी कंट्री के लिए, राइट। तो ब्यूरोक्रेसी जो है वो पूरे देश को चला रही होती है, बट अल्टीमेटली हमारी कंट्री जो है, ऑब्वियस ही बात है। अच्छा, एक और मैं आपसे चीज जो है वो डिस्कस करना चाहूंगा कि आप, आपको ऑलरेडी पता है इसकी पॉलिटिकल लीडर्स कितने पढ़े लिखे होते हैं, तो उसके बारे में आप जानते होंगे, उसका डिटेल मुझे बताने की आप लोग को जरूरत नहीं। बट आप ये भी जानते हो कि आप सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हो, आप कितनी सारी चीजें पढ़ रहे हो डेली बेसिस पर, तो घंटों घंटों का current affairs आप पढ़ते हो, है ना। अब एक कम पढ़ा लिखा इंसान एक ज्यादा पढ़े लिखे इंसान को क्यों ऑर्डर देता है हमारी कंट्री के अंदर? क्यों एक बहुत ही ज्यादा ब्रिलियंट इंसान एक ऐसे इंसान के अंडर रहता है, ऐसे इंसान के डायरेक्शंस को फॉलो करता है जो इंसान खुद ही अपने आप में पढ़ा लिखा नहीं है? What is the reason behind it? कभी सोचा ये वाली चीज? सोची होगी, indian पॉलिटी लक्ष्मीकांत आपने पढ़ी होगी तो सोचा ही होगा इसके बारे में, अच्छे से डिटेल में पढ़ा होगा तो। तो वो इसलिए क्योंकि हमारी कंट्री के अंदर पावर किसके हाथ में है? लोगों के हाथ में। People of India, citizen of India के हाथ में पावर है हमारी कंट्री के अंदर। जो सॉवरेन कौन है हमारी कंट्री के अंदर? लोग हैं, जनता है, पीपल पावरफुल है सबसे ज्यादा। क्यों? क्योंकि वो वोट देते हैं। अब ये लोग जो है गाइस, ये हमारी जनता जो है वो किसको चुनती है? एक रिप्रेजेंटेटिव को। इन पूरे जनता के जो होते हैं उनके बिहाफ में एक रिप्रेजेंटेटिव होता है जो कि इन जनता के लिए काम कर रहा होता है। इन जनता की बातें जो है, यानी इन जनता की डिमांड जो है वो फुलफिल करने के लिए एक रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो ये एक इंसान जो होता है वो मिनिस्टर नहीं होता, ये एक इंसान जो होता है वो पूरी इतनी, यानी कि उसके जो उसकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी होगी उसका वो हेड होता है, यानी कि काफी सारे लोग जो है उनकी डिमांड्स को ये फुलफिल कर रहा होता है। तो ये एक कन्वेयर है, आप कह सकते हो कि ये जनता जो है उसके मैसेज को जो है ये पहुंचाता है पॉलिटिकल लीडर। बट क्या होता है वो सीट में पहुँचने के बाद तो क्या फिर जनता और क्या फिर वो तो आपको खेल पता ही है, किसी काम का बचता नहीं है। बट फिर भी अगर हम लोग लॉजिक की अकॉर्डिंग चलें और रूल्स एंड रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग चलें तो इसीलिए ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर एक ऐसे इंसान को बिठाया जाता है जो कि इंसान खुद ब खुद पढ़ा लिखा नहीं है, वो इसीलिए क्योंकि जनता ने उसको चुना है। और हमारी कंट्री के अंदर पावर किसके हाथ में है? जनता के हाथ में। जनता चाहती है कि वो उसको किसको पावर देनी है, तो वो जनता अपनी वोटिंग देके पावर देती है, है ना। तो इसलिए आज की डेट में हालाँकि इलेक्शंस में भी काफी सारी चीजें चेंज हो रही है, अब जनता भी जो है वो अवेयर हो रही है, तो इलेक्शन वाला क्लॉज भी हम लोग को हमारी कंट्री में देखने को मिलता है। अवेयरनेस जो है वो लोगों के बीच में बढ़ती जा रही है। अब लोग जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं इलेक्शन के अंदर, उनको भी पता है कि यार उनको जो है वो किस इंसान को वोट देना है किसको नहीं देना है, राइट। तो ऐसी चीज हो रही है जहाँ हमारी कंट्री जो है वो इलेक्शन के ऊपर स्पेशली सोचना शुरू कर दे ध्यान से, गौर से कि हमें किसको वोट देना है किसको नहीं देना, तो ऑटोमेटिकली हमारी कंट्री की दिशा जो है वो कुछ चेंज ही हो जाएगी, क्योंकि वो फिर ऐसे इंसान को वोट देगी जो कि अंडरस्टैंडिंग, जिसको जानकारी हो, अंडरस्टैंडिंग हो किसी चीज को लेकर, राइट। यानी कि वो पढ़ा लिखा, वो लोगों के बारे में अच्छा सोचता हो। तो इसीलिए तो पांच साल में सरकार क्यों चेंज होती है, क्योंकि हर पांच साल में लोगों के पास अपॉर्चुनिटी होती है, राइट, ऐसे इंसान को चुनने की जो कि उनके बिहाफ में काम करे। अगर वो सामने वाला उनके बिहाफ में काम नहीं करेगा, जनता के बिहाफ में, तो जनता उनको निकाल सकती है। बट फिर भी ये वाली चीज़, ये वाली अवेयरनेस अभी भी उतनी ज़्यादा स्ट्रांगली हम लोग को नहीं देखने को मिलती। बट हाँ, आने वाले समय में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी ये चीज़, तो हम लोग कह सकते हैं, क्योंकि प्रोग्रेस हम लोग को काफ़ी सालों से अब देखने को मिल रहा है, राइट। सो ये वाली बात करी मैंने आपसे, एक थोड़ी अंडरस्टैंडिंग आपकी इससे रिलेटेड भी डेवलप करनी थी। I know कि मैंने आपको थोड़ा इस टॉपिक को लेकर समय खाया, बट फिर भी ये इंपॉर्टेंट था थोड़ा सा। अब देखिए गाइस, ये सिविल सर्विसेज बोर्ड क्यों चुना गया? क्योंकि इस प्रकार के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं ये अपनी मनमानी ना चला पाए ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर, जो परमानेंट एग्जीक्यूटिव्स हैं उनके ऊपर, ias ऑफिसर के ऊपर, तो इसलिए ये civil services बोर्ड जो है वो बनाने के लिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने 2013 में डायरेक्शंस दिए थे सेंटर और स्टेट को कि सिविल सर्विसेज बोर्ड बनाया जाए जो कि अल्टीमेटली डिसाइड करेगा ब्यूरोक्रेट्स के और जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनके ट्रांसफर और उनकी पोस्टिंग को लेकर, राइट। तो ये चीज थी पूरी ओवरऑल इससे रिलेटेड। अब इस बोर्ड के फंक्शंस की अगर हम लोग बात करें तो गाइस ये बोर्ड जो होता है, ये मैंने आपको बता ही दिया कि ये डिसाइड करता है कि सिविल सर्वेंट जो होंगे तो उनका टेन्योर जो है वो कितने पीरियड का होगा और यानी कि कितने समय तक जो है वो एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर रहेंगे, फिर उनका ट्रांसफर कब कब होगा, तो ये सब चीजें जो है ये पूरा बोर्ड डिसाइड करता है। और हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में आ सकती है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। हर साल 1 जनवरी को, फर्स्ट अप्रैल की बात नहीं हो रही यहाँ पे, अगेन रिपीटिंग फर्स्ट अप्रैल की बात नहीं हो रही यहाँ पे, फर्स्ट जैन की बात हो रही है। फर्स्ट जनवरी को ये जो बोर्ड है civil services बोर्ड, इसके लिए मैंडेटरी है कि रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग कि, कि उसको एनुअल रिपोर्ट, इनकी जितनी भी बैठक हुई है civil services बोर्ड की जितनी भी मीटिंग हुई है, उसकी पूरी जानकारी सेंट्रल गवर्नमेंट को देना है। किसको देना है? सेंट्रल गवर्नमेंट को। ना प्रेसिडेंट की बात करिए ना प्राइम मिनिस्टर की बात करिए, सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करिए। तो ये वाली चीज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं पर ही आपसे यूपीएससी खेल सकती है। यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट की जगह प्रेसिडेंट लिख दे, एनुअल रिपोर्ट की जगह आपसे, अ, जो है वो एनुअल रिपोर्ट ही लिखेगी, बट 1 अप्रैल की जगह 4 अप्रैल, अ, 1 जन की जगह चार अप्रैल, अ, एक अप्रैल लिख दे, तो भी आप लोग को ऐसा कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है। तो इसीलिए ये चीज अच्छे से याद रखो कि ये कुछ फैक्ट्स होते हैं जिस, जो कि अक्सर प्रीलिम्स वगैरह में आ जाते हैं। अब इस बोर्ड के अंदर कौन-कौन लोग होंगे? ये बोर्ड जो है गाइस उसको हेड करेंगे चीफ सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, इसमें senior most additional chief secretary होंगे या फिर chairman board of revenue, financial commissioner या फिर एक अ, इक्विवेलेंट रैंक के ऑफिसर हम लोग को देखने को मिलेंगे जो कि मेंबर के पद पर यहाँ पर नजर आएंगे। इसके अलावा प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी हम लोग को देखने को मिलेंगे या फिर सेक्रेटरी हम लोग को डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल के देखने को मिलेंगे स्टेट गवर्नमेंट के, और ये एज अ मेंबर सेक्रेटरी की तरह जो है वो काम करेंगे। तो ये इसका कंपोजिशन है। तो आप देख ही सकते हो कहीं ना कहीं से यहाँ पर इस बोर्ड के अंदर ही ias ऑफिसर हैं, सीनियर मोस्ट ias ऑफिसर हैं, अ, जो कि फर्दर डिसाइड करेंगे जो स्टेट के अंदर जो ias ऑफिसर्स हैं उनकी पोस्टिंग और उनके जो, अ, जो ये होता है ना, अ, पीरियड टेन्योर एक जगह पर रहने का, तो उसको ये डिसाइड करेंगे। तो ये एक अच्छी चीज़ है, अगर ये सभी स्टेट्स में एप्लीकेबल होगी तो उससे ब्यूरोक्रेट्स होंगे वो उनको काफ़ी राहत मिलेगी, उनको डरने की जरूरत नहीं होगी हर किसी पॉलिटिशियन से, क्योंकि आजकल तो हर कोई पॉलिटिशियन जो होता है वो धमकी देने लगता है कि तुम्हारा तो मैं ट्रांसफर करा दूंगा, ये करा दूंगा, वो करा दूंगा, राइट। बट अब ऑफिशियल्स होते हैं, अब जैसे आप भी ऑफिसर बनोगे तो आपको भी थोड़ी बहुत डर लगा ही रहेगा कि कहीं यार कोई ऐसी जगह पे ट्रांसफर ना करा दे जहाँ पर आप जो है वो सर्वाइव ही ना कर पाओ, क्योंकि बहुत बुरी स्थिति हो जाती है यार कभी-कभी तो ऐसी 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 जगहों में फेंक दिया जाता है ऑफिसर्स वगैरह को कि उनकी हालत खराब हो जाती है पूरी तरह से। बट फिर भी एक ऑनेस्ट ऑफिसर जो होता है, जैसे खेमका वगैरह जो हो गए, ऑनेस्ट ऑफिसर्स हैं ये सब, तो इन लोग जो है वो हर जगह सर्वाइव कर सकते हैं, राइट। तो वैसा बनना पड़ता है, स्ट्रॉन्ग स्टील बॉडी चाहिए होती है। चलो एनीवेज, अब ये वाली बात हो गई पूरी इससे रिलेटेड। अब सिक्किम की बात करें तो सिक्किम के अंदर 10% रिजर्वेशन अलाउ किया गया है economic weaker section of society के लिए, और यानी कि ये बात की जा रही है कि economic weaker section of society को जो है वो 10% अलाउ किया जा रहा है, और ये सेंट्रल रिजर्वेशन हम लोग को देखने को मिल रहा है। यानी कि सिंपल सी बात आपको याद रखनी है कि जितने भी सेंट्रल सर्विसेज हैं, जो कि सेंट्रल, जो भी सर्विसेज है, जो भी पोस्ट वगैरह है सेंट्रल सर्विसेज के अंडर हम लोग को देखने को मिलती है, तो उस पर ये रिजर्वेशन लागू होगा। और ये टेक्निकल और साइंटिफिक पोस्ट या फिर, अ, जो, जो भी पोस्ट सेंट्रल सर्विसेज के बाहर की होती हैं उन पर ये लागू नहीं होगा। 10% reservation economic weaker section of the society के लिए है। वो लोग जो कि एस सी, एस टी और ओबीसी में फॉल नहीं करते और, अ, वो इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं, तो उनके लिए ये रिजर्वेशन जो है वो सिक्किम के अंदर हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो ये सिक्किम याद रखना आप थोड़ा सा।
और ये कहा जा रहा है इसमें कुछ कंडीशंस हैं, जैसे कि एक इंसान की annual family income, family income की बात हो रही है, एनुअल फैमिली इनकम 8 लाख से कम होनी चाहिए। साथ ही साथ उस, या, उसके पास 5 एकड़ से कम जमीन या फिर उसके पास ह-, 1000 स्क्वायर फीट से कम रेसिडेंशियल फ्लैट म्युनिसिपल एरिया में या फिर 100 स्क्वायर फीट से, अ, 100 स्क्वायर यार्ड से कम रेसिडेंशियल प्लॉट म्युनिसिपल एरिया में या फिर 200 स्क्वायर यार्ड से कम उसके पास, अ, कोई रेसिडेंशियल प्लॉट कमर्शियल एरिया में म्युनिसिपल एरिया के बाहर जो है वो नहीं होना चाहिए। अब देखो इसमें सिर्फ और और लिखा है, या या लिखा है, या तो उसकी मतलब इनमें से कोई भी जो है वो, वो नहीं होना चाहिए, ऊपर नहीं होना चाहिए, सभी जो है वो कम होने चाहिए। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई है और इनमें से सभी कंडीशन फॉलो नहीं करनी है। यहाँ पर एंड नहीं लिखा है, यहाँ पे और लिखा है, ठीक है। और और एंड में काफी फर्क होता है, और मतलब इसके अलावा इसके अलावा ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए, और एंड होता तो वो सभी कलेक्टिवली हो सकता था, बट यहाँ पर और लिखा हुआ है। जैसे कि अगर एक इंसान के पास 5 एकड़ से कम की जमीन है, ठीक है, तो वो ही फिर लागू की जाएगी, इसमें फिर ये वाली चीज जो है वो लागू नहीं की जाएगी, ठीक है। इसमें से कोई भी एक चीज जो है वो बढ़कर नहीं होनी चाहिए, सिंपली बस ये वाली बात बताई गई है। अब इसमें ऐसा नहीं है कि एक इंसान के पास 5 एकड़ से कम जो है 4 एकड़ जमीन है, फिर उसके बाद फिर उसके पास, अ, जो है वो 500 स्क्वायर फीट का 800 स्क्वायर फीट का रेसिडेंशियल फ्लैट भी है, फिर उसके बाद, अ, जो है वो 100 स्क्वायर यार्ड से कम का, अ, जो है वो, अ, ये रेसिडेंशियल प्लॉट भी है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ऐसे में तो इनकम ऑलरेडी उस इंसान की काफी बढ़ गई है ना, इसमें और लिखा हुआ है। तो ये वाली भी एक क्लियरिटी एक जनरल जो है वो आप लोग को पता होनी चाहिए। हालांकि इतना डिटेल में इससे रिलेटेड ये वाली चीज तो इतनी नहीं पूछी जाएगी, बट फिर भी एक जनरल 8 लाख तो आप याद रख लो, बाकी उतना डिटेल में नहीं आता ये सब, ठीक है। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है सिंपल सा, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिएगा, स्क्वायर फीट और स्क्वायर, स्क्वायर यार्ड में क्या डिफरेंस है, स्क्वायर फीट और स्क्वायर यार्ड में, ठीक है, तो ये बताइएगा थोड़ा सा। अब देखिए नॉर्थ कोरिया की यहाँ पर बात हो रही है, नॉर्थ कोरिया ने उड़ा दी है एक बिल्डिंग। ये बिल्डिंग जो आप देख रहे हो गाइस, ये बेसिकली साउथ कोरिया की हम लोग को देखने को मिल रही है। ये साउथ कोरिया का, अ, कैसोंग इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है, के आई सी है ये साउथ कोरिया का। नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया का मैं आप लोग को ऑलरेडी काफी डिटेल में पहले भी पढ़ा चुका हूँ, बट फिर भी आप ये मैप में देख लो, ये चाइना से लगा हुआ ये नॉर्थ कोरिया हम लोग को देखने को मिल रहा है और ये साउथ कोरिया हम लोग को ये नीचे देखने को मिल रहा है। और साउथ कोरिया आप लोगों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो इसलिए क्योंकि जब आप ias ऑफिसर बन जाएंगे तो आपका जब ये, अ, फॉरेन विजिट जब होगी, अ, जिसको फॉरेन अटैचमेंट बोलते हैं, तो जब आपका फॉरेन अटैचमेंट होगा तो उस समय या तो फिर आपको साउथ कोरिया भेजा जाएगा या फिर यूनाइटेड किंगडम ब्रिटेन, तो आप लोग के लिए कुछ समय यहाँ पर भी भेजा जाता है ट्रेनिंग के लिए। तो इसलिए भी साउथ कोरिया के बारे में आपको हर चीज़ पढ़ना बहुत ज़रूरी है civil services point of view से, क्योंकि अब हम किसी टॉपिक के बारे में क्यों इतना ध्यान से पढ़ेंगे, क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं आप लोग को हमेशा बोलता हूँ ना कि आप ये वाले पुराने टॉपिक्स पढ़ो, आप इससे रिलेटेड साउथ कोरिया से रिलेटेड या नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया के बीच में जो इशू हो रहा है इससे रिलेटेड, वो इसलिए क्योंकि कहीं ना कहीं ये इंडिया से काफी ज्यादा इसका कनेक्शन हम लोग को देखने को मिलता है। और civil services तो डायरेक्ट है ही, क्योंकि आपको ट्रेनिंग में भेजा जाएगा तो आप लोग को इस कंट्री के बारे में क्या चल रहा है उसका भी एक आइडिया होना चाहिए। तो ये जो बिल्डिंग थी गाइस, ये बेसिकली, अ, के आई सी था, और ये के आई सी जो है ये कहाँ पे था, इसकी लोकेशन आप देखो, ये आप देख सकते हो, ये बॉर्डर एरिया पे हम लोग को दिखाई दे रहा है, ये के आई सी। अब इसको उड़ा दिया है नॉर्थ कोरिया ने, धमाका कर दिया। आप जानते हो नॉर्थ कोरिया का जो लीडर है पागल ही है, ये तो बीच बीच में हरकत करता ही और अभी ये साउथ कोरिया से बुरी तरह से गुस्सा खा के बैठा था। अब क्यों खा के बैठा था वो मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ, वो अभी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा जो भी नए बच्चे पहली बार ये पढ़ रहे हैं, क्योंकि वो टॉपिक जो था वो काफी इंपॉर्टेंट था। बट पहले यहाँ पर ये चीज जान लो आप। तो देखो गाइस, ये जो, ये जो कॉम्प्लेक्स जो था इसका काम क्या था, ये इंडस्ट्रियल पार्क जो है वो डेवलप करने वाला था, जहां पर साउथ कोरियन कंपनीज जो थी वो मैन्युफैक्चर करती प्रोडक्ट्स को और नॉर्थ कोरियन लेबर जो है उनकी मदद से, यानी कि यहाँ पर नॉर्थ कोरियन लेबर जो है वो काम करते हैं और साउथ कोरियन जो कंपनीज जो है वो वेरियस प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करती। तो इसको लेकर एक इंडस्ट्रियल पार्क यहाँ पर डेवलप होने वाला था और इसको जो है वो ब्लास्ट कर दिया, उड़ा दिया, धमाका कर दिया इसमें। इस ये इंडस्ट्रियल पार्क बनाने वाली जो ये कंपनी थी, कॉम्प्लेक्स जो था कैसोंग इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स, तो इसको उड़ा दिया है नॉर्थ कोरिया ने। अब देखो इतना कुछ डिटेल में नहीं आना आपको के लिए, बट एक आपको आइडिया होना चाहिए इसके बारे में। और ये एक ड्यूटी फ्री जोन था, यहाँ पर कोई ड्यूटीज वगैरह टैक्सेस वगैरह जो है वो नहीं लगते थे और इसके अलावा कोई भी वीज़ा जो था उसकी आवश्यकता नहीं होती थी इस कॉम्प्लेक्स में आने के लिए या जाने के लिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि ये बॉर्डर एरिया पे, तो वहाँ से भी लोग अगर यहाँ पर आएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई वीज़ा नहीं लगना। यहाँ से भी लोग आ रहे हैं तो कोई वीज़ा नहीं लगना। और ये साउथ कोरिया का कॉम्प्लेक्स था। अब इसने उड़ाया क्यों, तो उसके बारे में अगर आपको डिटेल में जानना है तो सबसे पहले आप जाओ 12 जून के इस टॉपिक पे, जब हम लोगों ने यहाँ पर देखा था कि नॉर्थ कोरिया ने ओपनली जो है वो डिक्लेयर कर दिया था कि साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया का एनिमी है। बट आप इसको ना भी देखो ये वाले टॉपिक को तो भी चलेगा, बट आप इस वाले टॉपिक को जरूर देख लेना। ट्वेंटी नाइन्थ मई को हम लोगों ने डिस्कस किया था यहाँ पर कोरियन आर्मिस्टिस एग्रीमेंट। जिन बच्चों ने इस कोरियन आर्मिस्टिस एग्रीमेंट को नहीं पढ़ा है वो जाकर जरूर पढ़ लो। मैं अगेन बार बार कह रहा हूँ, दो तीन बार तो आपको बताई बोल ही चुका हूं मैं, और अगर आप नहीं पढ़ोगे दो तीन बार सुनने के बाद भी तो फिर आप लोग के लिए दिक्कत वाली बात है, राइट, कि आप फॉलो नहीं कर रहे हो। क्योंकि यहाँ पर मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि अगर आप रेगुलरली मेरे लेक्चर देख रहे हो, रेगुलरली बताई गई चीज़ों को फॉलो कर रहे हो, तो आपका सिलेक्शन गारंटी के साथ मैं कहता हूँ होगा। प्रीलिम्स तो आपका डेफिनेटली क्रैक होगा, फिर मेंस जो है वो आप अपनी दम पे निकालोगे। बट अगर रेगुलर हो तो आप तो प्रीलिम्स तो क्रैक होगा, बट टाइम पे आपको रिवीजन करते रहना है, ठीक है। और ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक, इसको जरूर जाके देख लेना आप। ये आपको मिलेगा ट्वेंटी नाइन्थ में ट्वेंटी ट्वेंटी के लेक्चर में सोलह मिनट चवालीस सेकंड पे आपको मिलेगा, और ये बारह जून दो हज़ार बीस के लेक्चर में तेरह मिनट तीस सेकंड पे। ये दोनों टॉपिक्स आपको नॉर्थ कोरिया के और साउथ कोरिया के मिल जाएंगे यहाँ पे। अब पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper three, Axone a recipe for disaster. तो ये एक मूवी का नाम था जो कि नेटफ्लिक्स में रिलीज हुई है। This is not important for us. Mainly Axone की अगर हम लोग बात करें गाइस तो इसको, इसको अखूनी के नाम से भी जाना जाता है, अखूनी, ठीक है, अखूनी के नाम से इसको जाना जाता है, अंखूनी आप कह सकते हो। और ये एक सोयाबीन जो है वो नागालैंड में हम लोग को देखने को मिलती है, एक फर्मेंटेड सोयाबीन, ठीक है, आप देख सकते हो ये फर्मेंटेड सोयाबीन है। सोयाबीन को सड़ा के ऐसा कुछ बनाया जाता है इस, इस डिश को आप कह सकते हो। और ये जो है वो अपने फ्लेवर के लिए, अपने टेस्ट के लिए और अपने स्मेल के लिए जो है वो जानी जाती है। और अचार में और चटनी में इसका उपयोग किया जाता है, और भी काफ़ी सारी सब्जियों में इसका उपयोग किया जाता है। और ये ज़्यादातर जो है वो पॉपुलर है किस पे, आ, सीमा ट्राइब या फिर सूमी ट्राइब इसको कहा जाता है। अब क्वेश्चन ये आपसे बनेगा कि सूमी ट्राइब कहाँ की है, याद रखना नागालैंड की है। और अगर क्वेश्चन एक्सोन से बनता है या फिर अखूनी से बनता है तो आपको पता होना चाहिए इस प्रकार की डिश हम लोग को देखने को मिलती है जो कि अचार या चटनी बनाने के लिए उपयोग में ली जाती है, ठीक है। तो ये इसका एक जनरल आइडिया आप लोग को होना चाहिए, ये news में था।
और बस यही थे आज के लिए गाइस पूरे टॉपिक्स। एंड अगर आपको पूरे टॉपिक्स अच्छे से क्लियर हो गए, दिमाग में बैठ गए हैं, तो लाइक का बटन हिट कर दीजिएगा। नए आए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और लेक्चर को जितना हो सके गाइस उतना शेयर कर दीजिएगा, राइट, आपके किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पे। और जाना नहीं है अभी, कोई जनरल स्टडीज के टॉपिक्स में आपको एज अ होमवर्क दे रहा हूँ। One nation one ration card scheme पढ़िए, news में आई थी ये, और news में जो है वो जिस वजह से आई थी दैट वजह इज नॉट इंपॉर्टेंट, मेनली आपसे इससे रिलेटेड चीज़ें पूछी जाएंगी जो कि ऑलरेडी मैं आपकी प्रीवियस ट्यूटोरियल्स में करवा चुका हूँ। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना के बारे में भी काफ़ी डिटेल में हमने डिस्कस किया है। अभी news में आया था कि जन औषधि सुविधा ऑक्सो बायोडिग्रेडेबल सैनिटरी नैपकिन्स, तो ये अवेलेबल की जा रही हैं प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र में मात्र एक रुपए प्रति पैड के हिसाब से, ठीक है। और ये बायोडिग्रेडेबल सैनिटरी नैपकिन्स हैं, इसके बारे में भी पहले हम लोग ने बात करी थी। बायोडिग्रेडेबल यानी कि एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाएगी, एनवायरनमेंट, अ, जो है वो फ्रेंडली ये सैनिटरी नैपकिन्स हम लोग को देखने को मिल रही हैं, अ, ठीक है। तो ये था, ये दोनों टॉपिक आपको पढ़ने हैं, ये, ये वाली स्कीम भी और ये वाली स्कीम भी, और आपको इससे रिलेटेड हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं। और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। ये नोटिस है इंग्लिश और हिंदी दोनों में, इसको एक बार पढ़िएगा, उसके बाद फिर होमवर्क अटेम्प्ट कीजिएगा। और, अ, और रही बात इस लेक्चर की PDF की, तो इसकी PDF भी हम लोग प्रोवाइड कराते हैं, बट वो सिर्फ हमारे पेड कोर्सेज मेंबर्स को प्रोवाइड की जाती है। और पेड कोर्सेज को ज्वाइन करने के लिए या फिर UPSC prelims 2020 crash course जो है हमारा, इसको ज्वाइन करने के लिए या टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए, या फिर अगर आपको और भी कुछ सहायता चाहिए तो आप इन नंबर पर कॉन्टैक्ट करके जो है वो इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। बट अभी देखिए गाइस, यहाँ पर जैसे ही मैं आपको बाय बोलूंगा उसके बाद आप लोग का एक दो मिनट का टेस्ट जो है वो शुरू होगा। उस टेस्ट को जरूर अटेम्प्ट कीजिएगा और उसमें हमारे टीम के द्वारा बनाए गए टॉप क्वेश्चन हैं आपके लिए, टॉप टेन क्वेश्चन हैं, उसको आप देखिए, आपके टेन में से कितने आंसर आपने करेक्ट किए हैं, आपका स्कोर क्या हुआ है, उसको नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए अब मैं विदा लेता हूं आप लोगों से, अब मिलेंगे हम लोग कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.